दबदबा जूती की नोक पर, ये हम नहीं कह रहे हैं, ये जो शब्द है ये Twiter पर ट्रेंड कर रहा है। नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। जिस तरीके से साक्षी मलिक ने रोते हुए अपने जूते टेबल पे रख दिए और कहा कि आज के बाद मैं रेसलिंग नहीं करूंगी, इसके पीछे जो, अ, राजनीति जो बताई जा रही है, जिस तरीके से जो साक्षी मलिक एक साल से जो पहलवानों का धरना चल रहा था, उसके साथ में बजरंग पुनिया और साक्षी मलिक भी धरने पे बैठे हुए थे, जिसके खिलाफ वो धरने पे बैठे हुए थे वो थे बृजभूषण शरण सिंह। जिस तरीके से उन पे आरोप लगा है कि यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया गया है, उस, उस चीज़ को लेके एक साल से पह-, पहलवान धरने पर बैठे हुए थे। जब बृजभूषण को डब्ल्यू एफ आई के पद से हटाने के बाद थोड़ी सी राहत मिली ही थी, लेकिन तभी वहीं जो नया, अ, पहलवान संघ बना था उसके जो अध्यक्ष बनाए गए थे वो थे SANJAY SINGH, और वो बृजभूषण शरण के, अ, दोस्त व सहयोगी बताए जा रहे थे। उसके बाद फिर से जब ये साक्षी मलिक ने अपनी जो पहलवानी छोड़ने की बात की, वहीं साथ ही साथ जो बजरंग पुनिया है उसने जो अपना पद्मश्री अवार्ड था वो, अ, मोदी सरकार के आवास के बाहर रख दिया गया है। सोचिए जिस तरीके से जब साक्षी मलिक 2016 में ओलंपिक, ओलंपिक अवार्ड जीत के आई थी, तब तो बहुत ही खुशी से नरेंद्र मोदी, सचिन तेंदुलकर और भी जाने माने लोगों ने ट्वीट करा था। जब साक्षी मलिक 2016 में पहली महिला ओलंपिक अवार्ड विनर बनी थी, उसके बाद लगभग नरेंद्र मोदी, सचिन तेंदुलकर, अमिताभ बच्चन, अनुपम खेर, अक्षय कुमार और वीरेंद्र सहवाग जैसे बड़े लोगों ने उन पे ट्वीट करके जताया था। लेकिन जब वही साक्षी मलिक ने अपनी रेसलिंग छोड़ने की, अपने जूतों को, अ, रोते हुए, अ, टेबल पे रख दिया गया, उसके बाद किसी एक ने भी उनके जो ट्वीट, अ, जो पहलवान उन्होंने छोड़ी, किसी एक ने भी अफसोस नहीं जताया। हम नरेंद्र मोदी का जो 2016 में जब साक्षी मलिक जीती थी उन्होंने ट्वीट करा था कि our athlete continue to make us proud at CWG Birmingham, thrilled by the outstanding sporting performance of Sakshi Malik. I congratulate her for winning the prestigious gold medal. She is a powerhouse of talent and is blessed with the remarkable resilience. इसका मतलब हम आपको बता देते हैं, हमारे एथलीट राष्ट्रमंडल खेलों बर्मिंघम हम हमें गौरवान्वित करते रहे। मतलब साक्षी मलिक को बहुत ही बधाई दे रहे हैं और कह रहे हैं कि वह प्रतिभा का पावर हाउस है और उनमें उल्लेखनीय लचीलापन है। सोचिए जब कोई, अ, अ, गोल्ड मेडल जीतता है तो उसको उनका श्रेय लेने और उस पर तमाम चीज़ें बताने के लिए लोग आ जाते हैं, नरेंद्र मोदी, सचिन तेंदुलकर, तमाम लोग आ जाते हैं। लेकिन जब वही लोग पहलवानी छोड़ रहे हैं तो कोई उन पे अफसोस नहीं जता रहा है या एक ट्वीट तक नहीं करा गया है उसके ऊपर। साक्षी मलिक के बाद बजरंग पुनिया तक ने जो अपना अवार्ड है वो प्रधानमंत्री मोदी जी के आवास पर रख दिया। वहीं तभी कहा जा रहा है कि जो पहलवान साक्षी मलिक ने उनके घर मिलने प्रियंका गांधी तक गईं, एक महिला होने के नाते वो बता रही हैं कि एक महिला होने के नाते वो उनको समर्थन देने गई थी, लेकिन वहीं अगर स्मृति ईरानी का कहा जाए तो वो भी तो एक महिला ही है, वो भी तो मिलने जा सकती थी उनसे। और इसके बाद प्रियंका गांधी से मिलने जाने के बाद तमाम ऐसे जो विपक्ष है वो कह रहा है कि ये जो ये सब राजनीति का खेल है, सब राजनीति के उससे साक्षी मलिक और पहलवानों से मिलने जा रहे हैं। सोचिए, यानी अगर प्रियंका गांधी जा रही हैं तो राजनीति तबका बताया जा रहा है। तो जिस तरीके से जब प्रियंका गांधी उनसे मिलने गई तो वही मौके का फायदा उठाते हुए जब सियासत गर्म थी तो मौके पे चौका मारा और खेल मंत्रालय ने जो पहलवान, जो नया कुश्ती संघ था उसको रद्द कर दिया गया और साथ ही साथ ही साथ जो SANJAY Singh इसके अध्यक्ष बने थे उनको भी सस्पेंड कर दिया गया। आप सोचिए 2024 के जो लोकसभा चुनाव है वो नज़दीक है। एक तरीके से इसको कहा जा सकता है ये राजनीतिक खेल है, क्योंकि ये पहले भी इसको रद्द किया जा सकता था। एक साल जैसे पहलवान बेटियां बैठी हुई थी तब उनकी नहीं सुनी गई। जब चुनाव नज़दीक आते हैं तो इस तरीके के कई चीज़ें देखने में नज़र आती हैं, क्योंकि अगर ये जो जाट समुदाय से आते हैं ये सब लोग, तो अगर ये जो खेल मंत्रालय ने जो जो इस चीज़ को रद्द करा गया है, अध्यक्ष तक को रद्द कर दिया गया, क्योंकि जो अध्यक्ष था SANJAY Singh वो बृजभूषण शरण सिंह का सहयोगी या दोस्त बताया जा रहा है, जिस जिसको लेके जो पह, महिला पहलवान एक एक साल से धरने पर बैठी हुई थी, उसी को लेके, क्योंकि अगर ये जाट समुदाय जो कहा जा रहा है कि उनके पक्ष में ये अच्छा फैसला आया है, इसी को लेके अब जो 2024 में जो इलेक्शन होंगे तो वोट बैंक उनके हाथों में होगा। तो सोचिए, सवाल यही उठता है कि ये चीज़ पहले भी तो की जा सकती थी, जब चुनाव आते हैं तभी ये चीज़ क्यों की गई? क्योंकि अब जो साक्षी मलिक है और बजरंग पुनिया हैं, इसमें कह रहे हैं कि ये जो फैसला है हमारे इसमें अच्छा फैसला आया है, और साथ ही साथ ये भी बताया जा रहा है कि जो नया कुश्ती संघ है उसका जो अध्यक्ष होना चाहिए कोई महिला होनी चाहिए, ताकि आगे जाके महिलाओं को इससे सहयोग मिलेगा और वो आगे भी बढ़ पाएंगे इसी चीज़ को देखते हुए। तो सवाल यही उठ रहा है कि ये चीज़ पहले क्यों नहीं की जाती है, जब चुनाव आते हैं तभी उनके सहयोग में ये चीज़ें होती हैं। जिस तरीके से नए कुश्ती संघ को रद्द कर दिया गया है, लेकिन ये तभी होता है जब चुनाव नज़दीक आने वाले होते हैं, क्योंकि लड़ाई तो बृजभूषण शरण सिंह से स्टार्ट हुई थी, क्योंकि शुरुआती दौर में जो उन पर यौन उत्पीड़न के आरोप में पहलवान बेटियां सड़कों पर बैठी थीं, उसके बाद तब, क्योंकि लड़ाई ये तब खत्म होगी जिससे स्टार्ट हुई थी, क्योंकि तब तक जब तक उसकी गिरफ्तारी नहीं की जाएगी जब तक जो है इंसाफ कैसे मिल पाएगा। जिस तरीके से नए कुश्ती संघ को रद्द कर दिया गया है, जब एक साल जब एक साल से पहलवान बेटियां धरने पर बैठी हुई थी तब क्यों नहीं सरकार उठी, तब क्यों नहीं सरकार के कान में जू तक नहीं रेंगी है? किस तरीके से उनको JANTAR MANTAR पे घसीटा गया था, किस तरीके का बर्बरता दिखाई गई थी, उस उस समय पर सरकार क्यों नहीं बोली? जब चुनाव नजदीक आ रहा है तो नए कुश्ती संघ को रद्द कर दिया गया, साथ ही SANJAY Singh को भी सस्पेंड कर दिया गया। वो बस यही दिखाना चाहते हैं कि जब चुनाव आता है तो किस तरीके से वो महिलाओं, किसानों और सबके साथ हो जाते हैं, लेकिन जब चुनावी चुनावी माहौल खत्म हो जाता है तो वहीं दूसरी तरफ फिर से वही सब चीज़ें स्टार्ट हो जाती हैं। इंसाफ तब मिलेगा जाके जब बृजभूषण शरण सिंह को गिरफ्तार किया जाएगा। वहीं आप दूसरी तरफ देखिए कि जिस तरीके से जगदीप धनखड़ जो हमारे उपराष्ट्रपति हैं उनकी मिमिक्री की गई, उसके बाद वो भी कहते हैं कि हम भी जाट समुदाय से आते हैं, ये भी जाट समा, जाट समाज और किसानों, जाट समुदाय का अपमान है। जिस तरीके से जगदीप धनखड़ की मिमिक्री की गई वो उसी पे कह रहे हैं कि जाट समुदाय का अपमान है। लेकिन जब पहलवान बेटियों को सड़कों पे घसीटा गया था, बर्बरता दिखाई गई थी, तब अपमान नहीं था क्या? वहीं आप देखिए ये सब सवाल यही उठ रहा है कि जब चुनाव आते हैं तब क्यों इन लोगों को इंसाफ मिलता है, तब क्यों नई कुश्ती संघ को रद्द किया गया? जब पहलवान बेटियां जब मेडल लाती हैं तब बड़े से बड़े लोग ट्वीट करते हैं, लेकिन वही दूसरी तरफ जब बर्बरता की जा रही थी और रोते हुए जब साक्षी मलिक ने जो अपने जूते टेबल पे रखे थे तब क्यों नहीं आया इन लोगों का ट्वीट? सवाल यही है कि क्यों क्यों जब चुनाव नज़दीक आते हैं तब ये चीज़ें सामने आती हैं, और जब पहले से जो लोग बर्बरता से जूझ रहे हैं तब क्यों नहीं सरकार उठ के बोलती है? दस साल से मोदी सरकार सत्ता में है, उसके बाद ये सब चीज़ें देखने को मिलती है हमें। पहलवानों के साथ क्या हुआ, किसानों के साथ क्या हुआ, युवा सड़कों पर है, सब चीज़ें आपको दिख जाएंगी। JANTAR MANTAR पे जो लोग धरने पर बैठते हैं, सरकार कुछ नहीं सुनती है। वहीं अब पहलवान बेटियां भी आवाज़ उठा रही हैं लगातार, लेकिन जो उनके हित में फैसला लिया गया है वो कह रही हैं कि अब जो अब जो हित में फैसला लिया गया है, जो नई कुश्ती संघ को रद्द किया गया है, ये सही है। और जहां तक देखा जाए जो SANJAY SINGH जो बृजभूषण के सहयोगी बताए जा रहे हैं उनको भी सस्पेंड किया जाए, ये भी सही बताया जा रहा है। और साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि जो नया अध्यक्ष हो वो एक महिला हो। वही सवाल उठता है कि इस तरीके से सरकार इतनी देर क्यों लगाती है। बाकी इस पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।